अगर सल्मान खान की बात करें तो दूसरी कवर भी उनी से जड़ी हुई है साल दो हजार दो में सल्मान खान एक इंटरव्यू दिया था पुराना इंटरव्यू था और वो इंटरव्यू इन दिनों सोचल मीडिया पर काफी वारल हो रहा है जिसमों उने अपनी एक्स लेडी लव के बारे में एक ऐसा बयान दिया था जिससे सुनकर उस वक्त हर कोई हरान था लेकिन आखिर उनकी लेडी लव थी कौन सी ये तो आप भी जानना चाहेंगे चली द्यानते हैं इस रिपोर्ट में सल्मान खान और एश्वरा राय बच्चन कभी बॉल्वुट के सबसे रोमांटिक कपल्स में से एक थे इनका इश्क संजी लीला भनसाली की सूपर हेट फिर्म हम दिल दे चुके सनम के सेट से श्रू हुआ था और सबको लगा कि ये जोडी आगे तक जाएगी ये जोडी हर किसी की फेवरेट बन चुकी थी लेकिन सल्मान के अडियल रवये के चलते दोनों का रिष्टा ज्यादा नहीं चल पाया और अचानक इनका रिष्टा तूट गया जिसके बाद आश ने अपने इंटर्व्यू में आरूफ लगाया था कि सल्मान उनके साथ मार्पीट करते थे जिससे वो तंग आ चुकी थी वो बहुत शकी इंसान थे लेकिन आप कहेंगे कि हमाथ सल्मान और एश के पुराने रिष्टे की बात क्यों कर रहे हैं तो हम आपको बता दे कि इन दिनों सोशल मीडिया पर सल्मान का पुराना इंटर्व्यू बारन हो रहा है जिसमें ये कहा जा रहा है कि सल्मान ने अपने इंटर्व्यू में खुलासा किया था कि उन्होंने एश के साथ कभी मार पीच नहीं थी जी हां बताया जा रहा है कि सल्मान ने ये इंटर्व्यू 2002 में दिया था जिसमें उन्होंने साफ तोर पर कहा था युनों ने एश्वर एराय पर कभी हाथ नहीं उठाया और एश के पापा उनकी बारे में बिल्कुल ठीक सोचते थे गलती सिर्फ मेरी थी आपको बता दे कि जब सल्मान और एश रिलेशन में थे उस वक्त खबरे आई थी कि सल्मान ने एश के फ्लाट में जाकर जम कर हंगामा किया था वो पूरी रात एश के दर्वाजे की बाहर खड़े रहे लेकिन एश ने दर्वाजा नहीं खोला यहां तक कि सल्मान ने एश की पापा से बेहत बत्तमीजी से बात की थी जिसके चलते एश उनसे इतनी नाराज हो गई कि उन्होंने उनसे ब्रेक अप करना ही ठीक समझा दरसल एश्वर्या की फामली को उनको और सल्मान का रिलेशन्शिप पसंद नहीं था वहीं अपने इस इंटर्व्यू में सल्मान ने ये भी माना है कि उन्होंने कभी आश पर हाथ नहीं उठाया लेकिन फिल्म ताल की शूचिंग के दौरान आश के चलते उन्होंने डारेक्टर सुभार्श गई पर जरूर हाथ उठाया था अब इन बातों में कितनी सच्चाई है ये तो हम नहीं जाते हैं लेकिन इस इंटर्व्यू के सामने आने की बाद आश और सल्मान का पुरारा रिष्टा जरूर सुख्यों में आ गया है और कहानी फिर शुरू हो गई है देखते हैं इन खबरों पर सल्मान और एश की तरफ से क्या रियाक्शन आता है जोरे रेपोर्ट आई बीसी 24